हेलो दोस्तों, मेरे YouTube channel Examiner का adda में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में आप सभी के लिए लेके आ गया हूँ top 10 G के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। तो चलिए टाइम गवाए बिना वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष हुई थी? तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड ऑप्शन नंबर डी 1921 ईस्वी। हड़प्पा सभ्यता की खोज 1921 ईस्वी में की गई थी। दूसरा नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड, हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड ऑप्शन सी कपास। कपास के उत्पादन में हड़प्पावासी के लोग जो थे फ्रेंड वो सर्वप्रथम थे। तीसरा नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड, मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? मोहनजोदड़ो जो है फ्रेंड वो कहाँ से स्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा friend option B Sindh. Sindh में मोहनजोदड़ो स्थित है। चौथा नंबर क्वेश्चन फ्रेंड है, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो इसका राइट आंसर होगा friend option A Rigveda. Rigveda जो है फ्रेंड वो सबसे प्राचीन वेद माना जाता है। पांचवा नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड, गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? गायत्री मंत्र जो है फ्रेंड उसकी रचना किसने की थी? तो इसका राइट आंसर होगा friend option B Vishwamitra. Friend Mahavir Swami का जन्म कहाँ हुआ था? महावीर स्वामी जो थे फ्रेंड उनका जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड ऑप्शन ए कुंडल ग्राम में महावीर स्वामी का जन्म हुआ था फ्रेंड। कुंडल ग्राम याद रखिएगा फ्रेंड, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पांचवा नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? गौतम बुद्ध जो थे फ्रेंड उसने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो इसका राइट आंसर होगा friend option C Sarnath. Sarnath में फ्रेंड उसने अपना प्रथम उपदेश दिया था। आठवां नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड, भारत में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप कहाँ से स्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड ऑप्शन बी सांची में। सांची में। नौवां नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड, गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड उन्नीस सौ तिरसठ ईसा पूर्व। यहाँ पे थ्री होगा फ्रेंड, उन्नीस सौ तिरसठ ईसा पूर्व में गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। दसवां नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड, बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? बुद्ध भगवान जो थे फ्रेंड उसको ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? अगर फ्रेंड इस क्वेश्चन का आंसर आप जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। धन्यवाद फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।